हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Sandhya Ratan Kitchen में और एक नई रेसिपी के साथ। तो मैं दीपाली आज मैं लेके आई हूँ तिलापिया मछली की रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी बनती है और ये रेसिपी मैं आज बंगाली स्टाइल में लेके आई हूँ। तो देखिए, फ़िश को मैंने साफ़ करवा लिया है, अच्छे तरीके से काट के धो के मैंने साफ़ कर लिया है। मैंने इसमें डाल दिया है स्वाद अनुसार नमक, डेढ़ चम्मच मैंने इसमें नमक का इस्तेमाल किया है और एक चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी पाउडर। तो हल्दी और नमक मिलाने के बाद हम कर लेंगे इसको अच्छे तरीके से मिक्स। मिक्स सबको अच्छे तरीके से करना है ताकि जो नमक है वो अच्छे तरीके से इसमें मिक्स हो सके चारों ओर। तो हमें हाथों की मदद से ही इसे अच्छे तरीके से चारों तरफ घुमाते फिराते मिक्स कर लेना है। तो देखिए, कढ़ाई को मैंने गरम कर लिया है, इसमें डाल दिया है मैंने सरसों का तेल। तो जब कढ़ाई और तेल अच्छे तरीके से गर्म हो जाए, जब इसमें धुआं आने लगे तब हमें करना है इसमें मछली फ्राई। अगर हम बिना गरम कढ़ाई पे कर देते हैं तो क्या होगा, सारे मछलियाँ जो हैं इसमें चिपक जाएगी। तो इसीलिए हमें पहले अच्छे तरीके से कढ़ाई को गरम कर लेना है, उसके बाद हमें मछलियों को फ्राई करना है एक एक करके। तो फ्रेंड्स, जितनी मछली आए इसमें एक बार में आपको उतनी ही मछली फ्राई करनी है। तो एक एक करके हम इसमें डाल देंगे। तो देखिए, चार पीस मछली इसमें अच्छे तरीके से तेल के अंदर आ जा रही है। तो मैं इसमें चार पीस मछली अच्छे तरीके से पहले फ्राई कर लूँगी। तो जब एक तरफ से फ्राई हो जाए तब हम इसे अलटते पलटते फ्राई कर लेंगे। तो तिलापिया मछली जो है हर जगह ताज़ी मिलती है, बर्फ़ वाला ये नहीं मिलता है और ताज़ी होने के कारण ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, जैसे भी आप बनाए इसे बहुत ही स्वाद आता है। तो देखिए, एक तरफ से ये पक चुका है तो हम इसे पलट देंगे दूसरी ओर फ्राई करने के लिए। तो देखिए, इस तरीके से हमें पलट लेना है कलछी की मदद से। गैस का फ्लेम मैंने फुल ही रखा है, फुल ही फ्लेम पे आपको सारे मछलियों को फ्राई करना है। तो इसी तरीके से हम दूसरे तरफ भी फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दूसरे तरफ से भी बहुत ही अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है। तो चलिए हम सारे मछलियों को निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से कलछी की मदद से हम इस तरीके से निकाल लेंगे एक एक मछलियों को, और जो एक्स्ट्रा तेल है वो इस तरीके से निकल जाएगा साइड से। तो इस तरीके से हमें सारे मछलियों को निकाल लेना है और बाकी के जो मछलियां हैं उसे भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे सारे। इसी तेल में हम दोबारा से जो बचे हुए मछलियां हैं उसे भी हम फ्राई कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले के लिए मैंने ले लिया है प्याज। दो मैंने मीडियम साइज़ का प्याज लिया है और इस तरीके से मैंने स्लाइस में से कट कर लिया है। कुछ कलियाँ मैंने लहसुन की ली है और एक इंच लिया है मैंने अदरक का टुकड़ा जो हम मसाले में यूज़ करेंगे। लहसुन और अदरक इसका हम सिलपट्टे पे पीस के पेस्ट बना लेंगे और प्याज जो है हम तड़के में इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए आखिर में जो मछली का मूड़ा है इसे भी हम इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। मूड़ा जो है हम आखिरी में फ्राई करेंगे, अगर शुरू में करते हैं तो तेल जल जाता है, इसलिए मूड़ा जब भी आप फ्राई करें आखिरी में ही करें। तो देखिए तेल हमारा बिल्कुल साफ़ है, इसी तेल में हम ग्रेवी तैयार कर लेंगे। अगर कुछ टुकड़े इसमें बचे हो तो आप इस तरीके से कलची की मदद से तेल को साफ़ कर लें, ताकि जो हम ग्रेवी के लिए जब हम प्याज भूने तो ये जो है वो जले नहीं। तो देखिए सारे मछलियों को मैंने इस तरीके से फ्राई कर लिया है। तो चलिए इसे रख देते हैं साइड में और कर लेते हैं ग्रेवी की तैयारी। थोड़ा सा हम इसमें तेल डाल देंगे। इसके बाद तेल जब अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तब हम इसमें लगा लेंगे तड़का। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देंगे दो तेज़पत्ता। देखिए मैंने दो तेज़पत्ता लिया है और एक चौथाई चम्मच हम इसमें डाल देंगे नॉर्मल जीरा जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं। देखिए जब जीरा अच्छे तरीके से चटक जाए हम इस तरीके से कलछी से चलाते हुए इसे मिक्स कर देंगे ताकि जो जीरा है वो अच्छे तरीके से भुन जाए और तेजपत्ता का जो फ्लेवर है वो भी आने लगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे कटे हुए सारे प्याज। सारे प्याज को डालने के बाद हम इसे चलाते हुए ब्राउन होने तक भून लेंगे। फुल फ्लेम पे ही आपको प्याज को भूनना है इस तरीके से। तो देखिए एक मैंने टमाटर लिया है जिसको मैंने स्लाइस में कट कर लिया है, देख सकते हैं। तो ये भी हम इसमें डाल देंगे। देखिए प्याज जब अच्छे तरीके से भुन जाए, ब्राउन कलर हो जाए, तभी आपको इसमें टमाटर डालना है। टमाटर डालने के बाद हम इसे चलाते हुए कुछ देर तक पका लेंगे। टमाटर का जब तक कच्चापन ना निकले तब तक हमें इसे पकाना है इसी तरीके से चलाते हुए, ताकि टमाटर जो है वो नीचे से जले नहीं और हमें इसे चलाते हुए ही पकाना है कच्चापन निकल जाने तक।
तो देखिए टमाटर जो है बहुत ही अच्छे तरीके से भून चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे पानी, ताकि जो हम सूखे मसाले इसमें ऐड करें तो फिर मसाला जो है वो पकाने में दिक्कत ना हो और बहुत ही आसानी से पक जाए और उसका कच्चापन निकल जाए। तो हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर। तो फ्रेंड्स मिर्च और नमक आप अपने हिसाब से इसमें इस्तेमाल करें। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच जीरा पाउडर और डाल देंगे हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर। अच्छे तरीके से हमें इसे मिक्स कर लेना है ताकि नीचे से लगे नहीं। इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी स्वाद अनुसार नमक। तो फ्रेंड्स जितनी ग्रेवी आप रखें उसी हिसाब से आप इसमें नमक का इस्तेमाल करें। तो मैंने एक चम्मच से थोड़ा सा कम ही नमक लिया है, इतना काफ़ी है। तो इस तरीके से चलाते हुए हमें मिक्स कर लेना है। इसके बाद हम गैस का फ्लेम कम कर देंगे और मसाले को हम इसे धीमी आंच पे ही पकने के लिए छोड़ देंगे। कुछ मिनट तक हम मसाले को ढक के इस तरीके से पकाएंगे ताकि मसाला में जो प्याज और टमाटर हो अच्छे तरीके से गल जाए। तो देखिए बीच बीच में हमें मसाले को इस तरीके से चला देना है ताकि नीचे से लगे नहीं। और कलछी की मदद से इसी तरीके से हमें दबाते हुए मसाले को चलाना है ताकि जो प्याज है वो अच्छे तरीके से मैश हो जाए, गल जाए। इसी तरीके से हमें लगातार चलाते हुए इसे भूनना है। खुले में हम इसे मसाले को पका लेंगे एक से दो मिनट तक। और जब मसाला अच्छे तरीके से पक जाए तो आपको लगातार चलाते हुए ही इसे पकाना है। जब लगे मसाला कढ़ाई छोड़ने लगा है तब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। तो देखिए मसाला जो एकदम तेल छोड़ चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेवी के लिए पानी। जितना ज़रूरत हो आप उसी हिसाब से इसमें पानी का इस्तेमाल करें। मैंने इसमें एक कप पानी का इस्तेमाल किया है। तो अच्छे तरीके से हमें मसाले को इसमें मिक्स कर लेना है और एक उबाल आने तक हमें इसे पका लेना है।
तो देखिए, गरम मसाले के लिए मैंने लिया है दो हरी इलायची और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, जिसको मैंने टुकड़ों में तोड़ लिया है। तो चलिए इसे भी हम सिलपट्टे पे पीस लेते हैं। तो देखिए, ग्रेवी में उबाल आ चुका है। तो हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे पिसे हुए गरम मसाला। ग्रेवी में मैंने गरम मसाला इसलिए ऐड किया है ताकि जो मछलियाँ हैं उसमें भी गरम मसाले का फ्लेवर अंदर तक पहुँचे। आप चाहो तो मछलियाँ डालने के बाद भी गरम मसाले का इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखिए, गरम मसाला डालने के बाद तुरंत ही आपको इसमें मछलियाँ ऐड कर देनी है। तो इस तरीके से हमें जितनी ज़रूरत हो उतनी मछलियाँ हम इसमें डाल देंगे। मछलियाँ डालने के बाद आप इसे एक मिनट तक ही पकाएं। तो देखिए, सारे मछलियों को मैंने डाल दिया है। इस तरीके से कलछी की मदद से हम हल्के हाथों से इसे हिलाते हुए मिक्स कर देंगे ग्रेवी में, ताकि मछलियाँ जो हैं अंदर तक टेस्ट पहुँचे इसका। और इसे हम एक से डेढ़ मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम पे। तो देखिए, हमारा तिलापिया मछली की रेसिपी बन के हो गया है तैयार। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं अगले नई रेसिपी के साथ।